दोस्तों, अगर आपको अर्जेंटली किसी भी टॉपिक के ऊपर किसी भी तरह की PowerPoint प्रेजेंटेशन क्रिएट करनी है तो इसके लिए आप AI की हेल्प ले सकते हैं। AI की मदद से आप चुटकियों में अपनी PowerPoint प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हैं। वैसे इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने बहुत सारे AI टूल्स को ट्राई किया, लेकिन जो सबसे बेस्ट है उसके बारे में आज आप जानेंगे। ये AI टूल फ्री है और सबसे बेस्ट है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जैसा कि सभी यूट्यूबर करते हैं कि भैया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करिए, ताकि इसी तरह के यूजफुल वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आता रहूं। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और चलिए देख लेते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। तो दोस्तों, इस AI टूल का यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ गूगल क्रोम ओपन किया है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Gamma.app. Okay, enter press करेंगे तो यहाँ पर जो Gamma.app की ऑफिशियल Website है वो ओपन हो जाएगी। तो जैसे ही आप इस ऐप को, जैसे ही इस Website को आप ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ नीचे आपको साइन अप फॉर फ्री का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ से साइन अप कर लेना है। बाकी साइन अप करने के लिए आप गूगल का भी यूज़ कर सकते हैं, यानी आप अपनी जीमेल आईडी की मदद से भी यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाते हैं। तो पहला ऑप्शन आपको ये बता रहा है कि अगर आपके पास जो PowerPoint प्रेजेंटेशन का कंटेंट है, अगर वो लिखा हुआ है तो आप उसे यहाँ पर पेस्ट करके अपनी PowerPoint प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। इमेजेस वगैरह सब आपका AI जनरेट करेगा। आपका जो स्टाइल है, जो डिज़ाइनिंग है स्लाइड्स का, वो सब कुछ आपका AI करके देगा। आपको सिर्फ अपना कंटेंट यहाँ पर पेस्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर इंपोर्ट ऑफ फाइल का ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन की मदद से अगर आपने कोई एग्जिस्टिंग अपनी प्रेजेंटेशन क्रिएट की हुई है और आप उसे इन्हेंस करना चाहते हैं, यानी कि जो उसकी क्वालिटी है उसे आप इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पर थर्ड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है जनरेट का, इस ऑप्शन की मदद से आप अपना जो पूरा का पूरा प्रेजेंटेशन है उसे AI की मदद से जनरेट कर सकते हैं। यानी अगर आपके पास कंटेंट नहीं है, अगर आपके पास इमेजेस नहीं है, तो वो सारा का सारा कंटेंट आप AI की मदद से जनरेट कर सकते हैं। यानी जो आपकी PowerPoint प्रेजेंटेशन है वो पूरी की पूरी आप AI की मदद से जनरेट कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर AI की मदद से ही अपना प्रेजेंटेशन तैयार करने वाले हैं, तो हम जनरेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ से प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करना है और जिस भी लैंग्वेज में आप अपनी प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हैं आप यहाँ से वो लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप इंग्लिश में बना रहे हैं तो आप यहाँ से इंग्लिश यूएस सिलेक्ट करेंगे। बाकी अगर आप अदर किसी लैंग्वेज में बना रहे हैं अपनी प्रेजेंटेशन तो आप यहाँ से अदर लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए हम यहाँ हिंदी लैंग्वेज में अपनी प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हैं तो मैं यहाँ से हिंदी लैंग्वेज सिलेक्ट करूँगा। इसके बाद आप यहाँ पर अपना टॉपिक मेंशन करेंगे जिसके ऊपर आप अपनी प्रेजेंटेशन तैयार करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर योगा सिलेक्ट कर लेता हूँ, मैं योगा के ऊपर अपना PowerPoint प्रेजेंटेशन बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ हमने योगा लिखा। इसके बाद हम जनरेट आउटलाइन पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर जो हमारी प्रेजेंटेशन है उसकी आउटलाइन यहाँ पर जनरेट होके आ जाएगी। इसके अंदर का जो कंटेंट है वो आगे जनरेट होगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ अदर ऑप्शन भी दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर इमेजेस आप किस तरह की यूज़ करना चाहते हैं अपनी प्रेजेंटेशन में। अगर आप चाहते हैं जो गूगल की इमेजेस हैं वो सभी आपकी प्रेजेंटेशन में इंक्लूड हों तो आप यहाँ से वेब इमेज सर्च पे क्लिक करेंगे। बाकी अगर आप चाहते हैं आपकी जो प्रेजेंटेशन बने उसमें जो इमेजेस रहें वो गूगल की इमेजेस ना रहें, वो AI जनरेट करके हमें दे, तो इसके लिए आप यहाँ से AI इमेजेस का ऑप्शन चूज़ करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर मैं AI इमेजेस का ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी थीम को सिलेक्ट करना है, जिस थीम में आप अपनी प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डे ड्रीम के नाम से थीम है, इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर ऊपर आपको जनरेट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो आपकी प्रेजेंटेशन है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो AI है वो हमारी स्लाइड्स को क्रिएट कर रहा है। यहाँ पर जो हमारी सेकंड स्लाइड है, इसके बाद यहाँ पर थर्ड स्लाइड आ चुकी है। ये जो पूरा का पूरा कंटेंट है वो यहाँ पर जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पर जो प्रेजेंटेशन है वो तैयार हो चुकी है और इस प्रेजेंटेशन में आप देखेंगे आठ स्लाइड्स हैं, ठीक है। हर एक का कंटेंट आप यहाँ से इनके थंबनेल पे क्लिक करके देख सकते हैं कि हर एक स्लाइड में क्या कंटेंट है। अगर आप इस कंटेंट को मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप आसानी से इसे मॉडिफाई कर सकते हैं। बाकी इसे डाउनलोड करने के बाद भी आप इसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। अगर आप इसकी स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ प्रेजेंट पे क्लिक करके इसका जो स्लाइड शो है इसे स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप इस प्रेजेंटेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ शेयर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहें तो इसे पीडीएफ में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे पावर पॉइंट फॉर्मेट में भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमें पावर पॉइंट फॉर्मेट में चाहिए तो हम यहाँ से एक्सपोर्ट टू पावर पॉइंट पे क्लिक कर देंगे तो ये जो हमारी प्रेजेंटेशन है ये एक्सपोर्ट हो जाएगी पावर पॉइंट फॉर्मेट में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है वो डाउनलोड होके आ चुकी है। इसका प्रीव्यू दिखाने से पहले मैं यहाँ पर एक बार इसका स्लाइड शो स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का ये हमारा स्लाइड शो बन के आया है। तो स्लाइड शो स्टार्ट करने के लिए हम सिंपली यहाँ प्रेजेंट पे क्लिक करेंगे या फिर आप कंट्रोल और एंटर बटन भी एक साथ प्रेस कर सकते हैं। तो ये हमारी पहली स्लाइड है। मैं यहाँ पर लेफ्ट और राइट एरो बटन प्रेस करके यहाँ पर जो स्लाइड है इसे चेंज कर सकता हूँ। ये हमारी दूसरी स्लाइड है, इसमें आप देख सकते हैं जो कंटेंट है वो बहुत ही अच्छा लिखा हुआ है, जो थीम है वो भी काफ़ी अच्छी है और जो यहाँ पर इमेज जनरेट हुई है AI की मदद से वो भी काफ़ी कमाल की है।
मैं लेफ्ट साइड का एरो बटन प्रेस करता हूं तो यहाँ पर अगली स्लाइड आ गई। इसके बाद ये हमारी अगली स्लाइड है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये हमारा PowerPoint प्रेजेंटेशन क्रिएट हुआ है। यहाँ पर एनिमेशन भी लगे हुए हैं। बाकी अगर आप इसमें किसी भी तरह की मॉडिफिकेशन करना चाहें तो यहाँ पर आपने जो प्रेजेंटेशन डाउनलोड की है इसे आप ओपन करके इसमें किसी भी तरह की मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। जैसे ही आप पावर पॉइंट में अपनी फाइल को ओपन करेंगे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा इनेबल एडिटिंग का। तो अगर आप इस फाइल में एडिटिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है इनेबल एडिटिंग पे। तो अभी आप अपनी इस प्रेजेंटेशन में किसी भी तरह की मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेड विद गामा लिखकर आ रहा है, अगर आप इसे रिमूव करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करिए, डिलीट बटन दबाइए, तो यहाँ पर जो ये टेक्स्ट लिखा हुआ है ये यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप Gamma.app की मदद से अपनी PowerPoint प्रेजेंटेशन बना सकते हैं कुछ ही मिनटों के भीतर।